Good morning all of you. Myself Rajendra Sharma. देखिए बेटा, आज हम इस वीडियो में क्लास नाइन एंड टेन दोनों की संधि नंबर टू यानी संधि का दूसरा पार्ट व्यंजन संधि पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने फर्स्ट पार्ट स्वर संधि पूरा किया। तो आइए देखिए, आज हम पढ़ते हैं व्यंजन संधि के बारे में। देखिए बेटा, व्यंजन संधि किसे कहते हैं? सबसे पहले इसकी परिभाषा डेफिनेशन देखते हैं। तो देखिए, व्यंजन संधि किसे कहते हैं? देखिए, व्यंजन प्लस स्वर अथवा व्यंजन बराबर व्यंजन संधि कहलाती है। कहने का मतलब किसी व्यंजन के बाद कोई स्वर अथवा व्यंजन वर्ण आए तो उनसे उत्पन्न विकार को हम व्यंजन संधि कहते हैं। यहाँ देखिए, यदि पदांत व्यंजन के बाद, मतलब पद पद के अंत में क्या होना चाहिए? व्यंजन वर्ण होना चाहिए। उसके बाद कोई स्वर अथवा व्यंजन से उत्पन्न विकार हो तो उसे ही हम क्या कहेंगे? व्यंजन संधि कहेंगे। अब व्यंजन संधि का फर्स्ट पार्ट यहाँ पर दिया गया है, सचुत्व संधि। देखिए, सचुत्व संधि, स छोटा चू आधा तय और व, सचुत्व संधि। ठीक है बेटा, ये जो व्यंजन संधि है यह सूत्रों के आधार पर निर्भर होती है, सूत्रों पर निर्भर होती है, अतः इसके पार्ट करना मुश्किल है, अतः सूत्रों के आधार पर इसे हम पढ़ेंगे। आइए देखते हैं, पहला पार्ट पढ़ते हैं। फर्स्ट पार्ट है सचुत्व संधि। सबसे पहले इसको जानेंगे सचुत्व संधि क्या है। देखिए, स्तोहो चुना चू, स्तोहो चुना चू, ठीक है, यह इसका एक सूत्र है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका यहाँ दिया हुआ है देखिए, अर्थात स यानी सलेट वाला स और त यानी तय वर्ग। तय वर्ग का मतलब हुआ पांचों अक्षर त थ द ध न।
तो स और तय के बाद, तय वर्ग के बाद यदि सलगम वाला स और च वर्ग यानी च छ ज झ या इनमें से कोई वर्ण आते हैं तो इनके स्थान पर, दोनों के स्थान पर स और च वर्ग हो जाता है। देखिए, वापस पढ़ते हैं से, अर्थात स सलेट वाला अथवा तय वर्ग के बाद, तय वर्ग मतलब तय थ द ध न के बाद श सलगम वाला अथवा च वर्ग यानी च छ ज झ या वर्ग में से कोई वर्ण आए तो स अथवा च के स्थान पर, स वर्ग और च के स्थान पर स अथवा च वर्ग में बदल जाता है। ये जो वर्ण है वो इन्हीं वर्णों में चेंज हो जाते हैं। देखिए यहाँ दे रखा है, जैसे में स के बाद सलगम वाला से आ गया तो इसके इन दोनों के स्थान पर क्या हो जाएगा, यही रहेगा, यही रहेगा। इसके बाद तय के बाद च आता है तो च ही रहेगा, थ के बाद छ आता है तो छ रहेगा, द के बाद जय आएगा तो जय रहेगा, और ध के बाद झ आता है तो झ रहता है, न के बाद यह आता है तो यही रहेगा। और एक बात बता दूं आपको कि ये वर्ण, ये वर्ण किसी भी प्रकार से आए, जो लास्ट वाला वर्ण है उसका ही वर्ग का, वही वर्ग का, वही यानी उसी वर्ग का वही अक्षर शेष रहेगा। देखिए जैसे स के बाद च आता है तो इसका, इसका तो यह स बनेगा और च के स्थान पर च ही रह जाएगा। देखिए एग्जाम्पल देखते हैं कैसे एग्जाम्पल में, यहाँ इस एग्जाम्पल में देखिए दिया हुआ है सत प्लस चरित्रम। तो देखिए पहले तय वर्ग का तय है, उसके बाद च वर्ग का च वर्ण है। अब इसमें देखिए इस च, इस तय के स्थान पर च बनेगा और आगे च दे ही रखा है। देखिए तय के स्थान पर क्या बन गया, च, और च बन करके यहाँ डबल च हो गया। तो इसका मतलब तय वर्ग के स्थान पर च बना और च मिलकर के ये वर्ड बन गया सच्चरित्रम। तो देखिए यहाँ पर तय वर्ग आया पहले, उसके बाद च वर्ग आया, तो ऐसी कंडीशन में ये च वर्ग ही इसके स्थान पर बनेगा। दूसरा एग्जाम्पल है यहाँ, सत प्लस चेष्टा, देखिए यहाँ पर भी वही वही एग्जाम्पल है इसके जैसा ही, तो इसे आप स्वयं करके देखें। दूसरा एग्जाम्पल, तीसरा एग्जाम्पल है उद प्लस चारणम। देखिए यहाँ पर त थ द, तो त वर्ग का तीसरा वर्ण द आ रहा है। उसके बाद में यहाँ पर च वर्ग का प्रथम अक्षर च आया, तो इसके स्थान पर भी यही च बनेगा और आंसर होगा हमारा उच्चारणम। इसी प्रकार तत् प्लस च, तो ये हमने यहाँ देखा ही था। रामस प्लस च, देखिए यहाँ से सलेट वाला और यहाँ च वर्ग का प्रथम अक्षर च। अब क्या करेंगे इसका, इस स को हम सलगम वाले से में परिवर्तन परिवर्तन कर देंगे, परिवर्तित कर देंगे। तो देखिए हमारा जो शब्द है वह बन जाएगा रामश्च। इसी प्रकार देखिए महत प्लस झंकार, महत प्लस झंकार, देखिए यहाँ तय वर्ग और यहाँ च वर्ग, च छ जय झ, तो यहाँ पर दोनों के स्थान पे क्या बनेगा, यहाँ जय बन जाएगा। तय के स्थान पे क्या बना, जय, महज झंकार। यहाँ पर भी वृहद झंकार है, तो द के स्थान पर क्या बना, जय, वृहद झंकार बना। उद प्लस छिन्न, उद प्लस छिन्न, देखिए इस द के स्थान पर क्या बनाया हमने, च, उच्छिन्न, शब्द बन गया उच्छिन्न। इसी प्रकार से ये सारे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, इन्हें आप स्वयं रफ नोटबुक पे करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इस डेफिनेशंस को और इसको पढ़ करके देखेंगे तो आपको ये पूरे पूरे एग्जाम्पल वो आपको समझ में आ जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट schutva sandhi आपको समझाऊंगा। तब तक के लिए आप इसे पढ़ें। Thank you, have a nice day.